और चलिए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे अहम खबर के साथ। तो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा से ED की पूछताछ जारी। मानेसर लैंड डील मामले में कथित गड़बड़ी पर यह पूछताछ हो रही है। ED के दिल्ली स्थित दफ्तर में सवाल जवाब हो रहे हैं। 2 हफ्ते पहले भी ED ने हुड्डा को पूछताछ के लिए बुलाया था। कई सवालों का जवाब सही तरीके से नहीं दे पाए थे हुड्डा। सूत्रों के हवाले से यह खबर मिल रही है कि कई सवालों का जवाब सही तरीके से हुड्डा नहीं दे पाए थे। यही कारण है कि लगातार 14 दिन में ये दूसरी बार पूछताछ हो रही है। मानेसर लैंड डील मामला है ये और ED इस पर जांच कर रही है। हालांकि सीबीआई भी इस पूरे मामले पर जांच कर रही है, लेकिन फिलहाल ED पूछताछ कर रही है भूपेंद्र हुड्डा से। तो ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रखे हैं। दरअसल गुरुग्राम के ये 3 गांव के किसानों से जुड़ा हुआ मामला है। ये बड़े बिल्डरों को फायदा पहुंचाने का आरोप हुड्डा पर लगा है। 2004-7 के बीच का ये पूरा मामला है। आपको ये भी जानकारी दे दें कि किसानों की जमीन को बिल्डरों ने खरीदा था लगभग 100 करोड़ में, लेकिन किसानों का कहना है कि उस जमीन की कीमत लगभग 1600 करोड़ थी। अब इसी मामले पर लगातार ये पूछताछ की जा रही है, जांच की जा रही है। आरोप जो लगे हैं उस पर हुड्डा से ED पूछताछ कर रही है। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी और अपडेट के लिए बात करेंगे Haryana News के विशेष संवाददाता रवि काली रमन हमारे साथ जुड़ गए हैं। रवि, एक तरह से देखा जाए तो हुड्डा की मुश्किलें अब बढ़ती हुई नजर आ रही है। 14 दिन में लगातार ये दूसरी बार पूछताछ है और अभी भी पूछताछ जारी है। पूरी जानकारी इस खबर को लेकर।
और बिल्कुल राजश्री, देखिए इससे पहले की अगर पूछताछ की बात की जाए तो 17 तारीख को पूछताछ पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से ED ने की थी।
जी
लगातार करीब 8 घंटे के आसपास वो पूछताछ चली थी। तमाम सवालों के जवाब भूपेंद्र सिंह हुड्डा से ED लेती हुई नजर आई थी और कहीं ना कहीं एक लंबी पूछताछ के दौरान कुछ एक सवाल ऐसे थे जो रह गए थे, उसके चलते कहीं ना कहीं दोबारा से ED ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा को तलब किया है। सूत्रों की माने तो सूत्रों का कहना है कि कुछ एक सवालों के जवाब जो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा ठीक से नहीं दे पाए थे, इसके लिए भी कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा को दोबारा ED ने तलब किया है। आज ये पूछताछ ED के मुख्यालय में दिल्ली में हो रही है और कहीं ना कहीं इस पूछताछ के पीछे जो मानेसर लैंड मामला है उसको लेकर तमाम जो पूछताछ वो जारी है और कहीं ना कहीं 2004 से 7 के बीच में ये तमाम तरह की जो प्राइवेट बिल्डरों को फायदा पहुंचाने की बात जो है वो निकल करके सामने आई थी और तब से कहीं ना कहीं ये तब पूरा जो मामला है उसके बाद से ही उजागर हुआ था और कहीं ना कहीं सीबीआई की तरफ से भी पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर एक मामला जो है वो दर्ज किया गया है।
जी
लेकिन कहीं ना कहीं ED पूछताछ कर रही पूरा मामला किस प्रकार था, क्योंकि तत्कालीन भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार उस समय होती थी और उसके बाद केंद्र में भी अगर बात की जाए तो कांग्रेस की ही सरकार थी, तो कहीं ना कहीं आरोप भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर लगते हुए नजर आए थे कि प्राइवेट बिल्डरों को फायदा पहुंचाने की यहाँ कोशिश की गई है और उसी के संदर्भ में ED लगातार भूपेंद्र सिंह हुड्डा से पूछताछ जो है वो कर रही है। जी
बिल्कुल। और रवि, अगर हम देखें इससे पहले जब हुड्डा से पूछताछ की गई थी तो सूत्रों के हवाले से ये भी खबर है कि बहुत सारे सवालों के जवाब वो सही तरीके से नहीं दे पाए थे। और पूरा मामला भी आपसे जानना चाहेंगे, 2004-7 से ये पूरा मामला चल रहा है और इस पर सीबीआई भी जांच कर रही है।
और बिल्कुल देखिए राशि, जिस प्रकार से सूत्रों ने बताया है कि ठीक से जवाब नहीं दे पाए थे, लेकिन कहीं ना कहीं कई चीजें ऐसी थी कि 8 घंटे की जो पूछताछ जो चली है उसमें कहीं ना कहीं तमाम जो सवालात थे ED के वो भी पूरे नहीं हुए हैं। और कहीं ना कहीं दूसरी चीज ये निकल करके आए, जो सवाल ED की तरफ से दागे गए थे, पूछे गए थे, उनके ठीक से जवाब जो है वो भी नहीं दे।
हाँ जी
ये तमाम जो बातें हैं वो सूत्रों के हवाले से। लेकिन ये पूरा जो मामला है राजश्री, ये पूरा जो मामला कहीं ना कहीं मानेसर में तमाम जो प्राइवेट बिल्डर्स हैं उनको फायदा पहुंचाने को लेकर जो है वो मामला है। और इसी मामले को लेकर कहीं ना कहीं तमाम तरह की पूछताछ पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से पहले भी हो चुकी है और अब भी लगातार ED जांच कर रही है।
जी
तो ऐसे में कहीं ना कहीं तत्कालीन सरकार भूपेंद्र सिंह हुड्डा उस समय मुख्यमंत्री होते थे, उस समय का ये पूरा जो मामला है, मानेसर में किसानों की जमीन जो है वो कहीं ना कहीं अवैध तरीके से या फिर यूं कह लीजिए डराकर या धमकाकर जो है खरीददारी का जो है आरोप भूपेंद्र सिंह हुड्डा पे लगा है कि सरकार का डर दिखाकर के जो जमीन जो है वो सस्ते में खरीदी गई, उसके बाद औने पौने दामों में यानी कि ज्यादा दामों में प्राइवेट बिल्डर्स को वो जो है जमीन बेची गई। इस प्रकार के आरोप जो है वो लगते आए हैं। देखना होगा कि ED किस प्रकार से सवाल करती है, आज कौन से ऐसे सवाल हैं जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा से पूछे जा सकते हैं।
जी
कहीं ना कहीं इससे पहले की अगर बात की जाए तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मीडिया से भी कहा था जब ED मुझे बुलाएगी तो मैं जाऊंगा, उनका काम है पूछताछ करना और मैं उनका सहयोग करूंगा। तो कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा जब भी ED तलब करती है तो चले जाते हैं, तमाम सवालों के जवाब भी देते हुए नजर आते हैं। जी।
ठीक है, नजर बनाए रखेगा रवि, अपडेट आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी और बातचीत के लिए। तो 2 हफ्ते पहले भी ED ने हुड्डा को पूछताछ के लिए बुलाया था और जब पूछताछ हो गई थी उसके बाद जब दफ्तर से बाहर निकले थे हुड्डा, जब उनसे सवाल पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि दोबारा भी अगर ED उन्हें पूछताछ के लिए बुलाती है तो वे जाएंगे और पूरा सहयोग करेंगे। तो 14 दिन में ये दूसरी बार पूछताछ हो रही है। अब देखने वाली बात होगी कि कब तक ये पूछताछ चलती है और क्या कुछ निकलकर सामने आता है, हुड्डा क्या कुछ कहते हैं पूछताछ के बाद। तो ये बड़ी खबर एक बार फिर से आपको बता दें, हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा से ED पूछताछ कर रही है। मानेसर लैंड डील मामले में कथित गड़बड़ी पर यह पूछताछ हो रही है। ED के दिल्ली स्थित दफ्तर में सवाल जवाब किए जा रहे हैं। 14 दिन में लगातार ये दूसरी बार पूछताछ हो रही है। मानेसर लैंड डील का ये पूरा मामला है और 1600 करोड़ की जमीन को 100 करोड़ में खरीदा गया था। 14 दिन में दूसरी बार पूछताछ, ED के रडार पर है हुड्डा और वाकई ये दूसरी बार पूछताछ है। 2004-7 के मामले पर ये पूछताछ हो रही है। मानेसर लैंड डील से जुड़ा ये पूरा मामला है। तो गुरुग्राम में 1500 करोड़ रुपए के भूमि घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग का ये पूरा मामला है जिस पर ED पूछताछ कर रही है हुड्डा से। किसानों की 400 एकड़ जमीन के अधिग्रहण का नोटिस जारी हुआ था। आपको ये भी जानकारी दे दें कि गुरुग्राम के 3 गांव मानेसर, नखड़ौला और नौरंगपुर के ये किसान थे जिनकी जमीन खरीदी गई थी। और सबसे अहम बात यह है कि बिल्डरों ने जमीन खरीदी थी 100 करोड़ रुपए में, जबकि उस जमीन की कीमत लगभग 1600 करोड़ रुपए है। तो ऐसे में इसे लेकर जो एफआईआर है वो दाखिल की गई थी। अब उसके बाद से ही इस पर जांच चल रही है। सीबीआई भी इस पूरे मामले पर जांच कर रही है। तो ED से अभी फिलहाल यहां पर ED के सवालों के जवाब दे रहे हैं। मानेसर थाना पुलिस ने पूर्व सरपंच की शिकायत पर अलग अलग धाराओं में मामला दर्ज किया था। इस पूरे मामले पर ED और सीबीआई दोनों ही जांच कर रही है। फिलहाल ED की पूछताछ में शामिल हुए हैं हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा। तो एक बार फिर से आपको बता दें कि मामला क्या है। ग्राफिक्स के जरिए हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मामला क्या है, क्यों हुड्डा से पूछताछ ED कर रही है। 14 दिन में लगातार ये दूसरी बार पूछताछ है।